नमस्कार बच्चों, आज हम प्रकाश का परावर्तन, ये जो लेक्चर है नंबर दो, उसको स्टार्ट करने वाले हैं। तो पिछले लेक्चर में हमने क्या किया था कि प्रकाश के परावर्तन के बारे में हमने पढ़ा था और आपने ये भी पढ़ा था कि प्रकाश के परावर्तन के दो मुख्य नियम होते हैं। एक तो आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है और दूसरा जो आपतित किरण होती है और अभिलंब और परावर्तित किरण, ये तीनों एक ही तल में होते हैं। तो ये जो दो नियम है प्रकाश के परावर्तन के, ये हर जगह लागू होते हैं। जहाँ कहीं भी परावर्तन होगा वहाँ ये नियम लागू होंगे। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि दर्पण आगे कैसा है और परावर्तन कैसी सतह से हो रहा है। ये नियम जहाँ कहीं परावर्तन होगा वहाँ ये नियम लागू रहेंगे। तो प्रकाश के परावर्तन में सबसे पहले हम परावर्तन करते हैं समतल दर्पण से परावर्तन। तो समतल दर्पण आपको पता है, समतल दर्पण वो दर्पण होता है जो आप डेली लाइफ में अपने आप को शीशा हम कहते हैं, उसके अंदर देखने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो जब कभी आप देखते हैं अपने आप को शीशे में, तो आप देखो कि आपका जो प्रतिबिंब बनता है उस शीशे के अंदर, वो बिल्कुल सीधा बनता है। आपकी, आपका जो चेहरा है आपको बिल्कुल सीधा दिखाई देता है। वो जो प्रतिबिंब होता है उसका सीधा होता है। दूसरा वो प्रतिबिंब आभासी होता है। अब ये आभासी होने का मतलब क्या है? आभासी होने का मतलब ये है कि उसके अंदर आपको अपना प्रतिबिंब दिखाई तो दे रहा है, लेकिन जहाँ वो प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है वहाँ वास्तव में कोई प्रतिबिंब नहीं है। वास्तविक प्रतिबिंब होने का मतलब ये है कि अगर इस शीशे के पीछे हम कोई स्क्रीन रखें, जैसे कि ये स्क्रीन रखी है और यहाँ पर अगर हम जैसे कि ये पेंसिल दिखा रहे हैं, तो इसके नीचे इसकी कोई भी परछाई नहीं बन रही है, इसकी कोई प्रतिबिंब इसका नहीं बन रहा है। इसका मतलब ये प्रतिबिंब जो है वो आभासी प्रतिबिंब है। तो ये होता है समतल दर्पण के बारे में। लेकिन दर्पण केवल समतल नहीं होता है, दर्पण और प्रकार का भी होता है। जो दूसरी प्रकार का जो दर्पण होता है उसको हम गोलीय दर्पण कहते हैं। तो गोलीय दर्पण क्या चीज होती है और ये कैसे बनता है? तो गोलीय दर्पण मुख्यतः ऐसे दर्पण होता है जिसका परावर्तक पृष्ठ गोलीय होता है। अब ये गोलीय परावर्तक पृष्ठ का क्या मतलब है? तो इसके लिए हम एक एग्जांपल लेते हैं। जैसे कि हमने ये, ये एक गोल एक बॉल के रूप में ले लिया। ये अभी ये प्लास्टिक की है, लेकिन अगर इसको आप ये मान लो कि ये कांच की बनी हुई है, बिल्कुल कांच की बनी हुई है, और इसका एक पीस यहाँ से काट लेते हैं। यहाँ से अगर हम एक पीस काट लेते हैं तो ये ऐसे एक पीस बन जाएगा, इसका इस तरह का पीस बन जाएगा। अगर ये पीस काट लिया इसमें से तो ये ऐसा पीस बन जाएगा आपके पास। तो ये जो ऐसा पीस निकलेगा, इस पीस का एक हिस्से को हम अच्छी तरह से पॉलिश कर देते हैं, चाहे ये वाला हिस्सा कर दें और चाहे ये वाला हिस्सा पॉलिश कर दें। तो एक हिस्से को हम अगर अच्छे से पॉलिश कर दें और दूसरे हिस्से के ऊपर पेंट कर दें तो हमें एक दर्पण प्राप्त होगा जिसको हम गोलीय दर्पण कह सकते हैं।
तो ऐसे दर्पण जिनका परावर्तक पृष्ठ गोलीय हो, उसको गोलीय दर्पण कहते हैं। तो परावर्तक पृष्ठ चाहे ये लें तो ये भी गोलीय दर्पण कहलाएगा, चाहे परावर्तक पृष्ठ ये होगा तब ये भी गोलीय दर्पण कहलाएगा। तो कितने प्रकार के बना सकते हैं हम गोलीय दर्पण? हम दो प्रकार के बना सकते हैं। अगर परावर्तक पृष्ठ ये बनाएँगे या ये परावर्तक पृष्ठ ये बना सकते हैं, तो इस प्रकार दो प्रकार के हम गोलीय दर्पण बना सकते हैं। दो प्रकार के हो सकते हैं। सबसे पहले हम करेंगे, उनके नाम क्या होंगे? उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण। सबसे पहले हम करते हैं अवतल दर्पण कौन सा होगा। तो अवतल दर्पण वो होगा जिसका परावर्तक पृष्ठ ये होगा, मतलब इसको हम अच्छे से पॉलिश कर लेते हैं। पॉलिश करने का मतलब ऐसा है कि इसको ऐसा बना लें कि इसमें हमें अपना चेहरा दिखाई दे जाए। तो और ये वाले हिस्से को हम पेंट कर दें अच्छे से, ताकि इसमें से हमें बिल्कुल भी कुछ दिखाई ना दे। तो इस प्रकार जो दर्पण बनेगा वो अवतल दर्पण होगा। तो गोलीय दर्पण जिसका जो परावर्तक पृष्ठ होता है वो अंदर की तरफ होता है, अंदर की तरफ, तो उसको अवतल दर्पण बोलते हैं। और उसको, उसका जब हम डायग्राम बनाएँगे वो ऐसा बनेगा। अब देखिए वास्तव में जो होता है, दूसरा एक और कर लेते हैं फिर। उत्तल दर्पण किसे कहते हैं? उत्तल दर्पण वो होता है जिसका परावर्तक पृष्ठ वो बाहर की ओर वक्रित होता है। जैसे कि अगर इसकी बजाय हम ये वाले हिस्से को अच्छे से पॉलिश कर लें ताकि इसमें से हम अपनी शक्ल को देख सकें, तो फिर ये जो दर्पण बनेगा उसको हम उत्तल दर्पण कह सकते हैं और उसका डायग्राम हम यहाँ पे ऐसे दिखा सकते हैं। वास्तव में उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण कैसे दिखाई देते हैं वो हम आपको ये दिखा देते हैं। तो ये दो प्रकार के दर्पण हैं। आप कहोगे कि देखने में तो कोई ज्यादा फर्क नहीं लग रहा है, ऐसे साइड में देखिए एक हिस्सा परावर्तक है, इसमें आपको अपना ये देखो डायग्राम दिख रहा है ना, इसमें इसमें हमें ये उंगली की जो है प्रतिबिंब दिख रहा है, लेकिन ये पीछे वाले हिस्से को पेंट कर रखा है। इसी प्रकार ये भी ऐसा है, एक हिस्सा हमने पेंट कर रखा है और दूसरे हिस्से से दिख रहा है। तो इनमें से एक दर्पण उत्तल है और एक दर्पण अवतल दर्पण है। तो कौन सा उत्तल है कौन सा अवतल है वो थोड़ा सा हम यहाँ पे टेस्ट करेंगे तो हमें पता चल जाएगा। ये देखिए ये पेंसिल और ये सामान्य दर्पण है, ये सामान्य दर्पण है। तो सबसे पहले हम सामान्य दर्पण के अंदर देखते हैं। सामान्य दर्पण में देखते हैं तो ये इसका प्रतिबिंब ऐसा बन रहा है, लेकिन ये देखिए ये जो दर्पण है ये उत्तल दर्पण है। उत्तल दर्पण में जब वो देखते हैं तो वही प्रतिबिंब देखो बिल्कुल छोटा दिखाई दे रहा है, लेकिन जब ये अवतल दर्पण है ये अंदर की तरफ धसा हुआ है, ये उभरा हुआ है थोड़ा सा बीच में से, थोड़ा सा उभरा हुआ है, इतना उभरा हुआ नहीं है जितना कि ये है, जितना उभरा हुआ ये है इतना उभरा हुआ नहीं है, ये कम उभरा हुआ है, लेकिन ये उभरा हुआ है। तो इसके अंदर ये देखो प्रतिबिंब कैसा छोटा बन रहा है। लेकिन जब इसके अंदर ये देखते हैं तो इसमें कई प्रकार के प्रतिबिंब बनते हैं। ये देखिए ये प्रतिबिंब बड़ा भी बन रहा है, बड़ा प्रतिबिंब बन रहा है, और एक टाइम पे हम देखेंगे कि ये धुंधला होता होने लग जाता है और फिर वो दिखाई देना भी, ये देखिए धुंधला हो गया और फिर वो दिखाई देना भी बंद कर देता है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता है, इसमें आप ये दिखता ही रहेगा आपको, तो छोटा जो है प्रतिबिंब इसमें बनता है। तो इस प्रकार ये दो प्रकार के दर्पण होते हैं।
तो इस गोलीय दर्पण के बारे में कुछ बातें हम आज सीखने वाले हैं। पहली बात यह है कि गोलीय दर्पण की कुछ खास बातें होती हैं। एक तो ध्रुव, पहली चीज होती है वो होती है ध्रुव। ध्रुव क्या होता है? तो कोई भी गोलीय दर्पण है, चाहे वो उत्तल दर्पण है चाहे अवतल दर्पण है, उसमें एक ध्रुव होता है, वो उसका बिल्कुल केंद्र बिंदु होता है। जैसे ये जो एक वृत्ताकार चीज है तो इसका बिल्कुल केंद्र यहाँ पे होगा, ये जो बिल्कुल केंद्र यहाँ पे होएगा और इसका बिल्कुल केंद्र यहाँ पे होएगा, तो इसको हम ध्रुव कह सकते हैं। इसको हम निशान भी लगा सकते हैं यहाँ पे कि इसका ध्रुव है वो ये बिंदु होगा, यहाँ पे ये बिंदु ये ध्रुव हो जाएगा, और यहाँ पे ये बिल्कुल बीच वाला यहाँ पे बिंदु, ये इसको हम ध्रुव कह सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको डायग्राम से दिखाएँगे। ये जो डायग्राम बना रखे हैं, जैसे ये अवतल दर्पण है तो इसको ऐसे रखेंगे तो बिल्कुल बीच वाला पॉइंट वो ध्रुव हो जाएगा। इसी प्रकार जो अवतल दर्पण है उसको बिल्कुल ये ऐसे रखा हुआ है, ऐसे ही ये जो लाइनें काट रखी हैं, ये जो कांटे लगा रखे हैं यहाँ पे, ये किस चीज को दिखा रहे हैं? ये पेंट वाली साइड को दिखा रहे हैं, मतलब इस साइड से परावर्तन नहीं हो सकता है। और ये जो इधर वाली साइड है, ये ये साइड है जहाँ से कि प्रतिबिंब बन सकता है, जिस साइड से परावर्तन हो सकता है। तो अवतल दर्पण में ये ध्रुव कहलाता है। अगली चीज है वक्रता केंद्र। वक्रता केंद्र क्या होता है? देखिए, कोई भी जो गोलीय दर्पण होता है वो एक बड़े सारे गोले का एक भाग होता है। जैसे कि हमने ये कहा था कि ये इससे बना है, तो ये जो गोलीय दर्पण है ये बड़े सारे गोले का भाग है। तो इस बड़े सारे गोले का जहाँ केंद्र होगा, यहाँ पे इसके बीच में, यहाँ इसका, इस गोले का, एक पूरे गोले का केंद्र इसके अंदर होगा, यहाँ कहीं से किसका केंद्र होगा, तो वो जो केंद्र है वो उसका वक्रता केंद्र कहलाएगा। उसको हम सी से प्रदर्शित करते हैं। तो गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ जिस गोले का भाग है उसको, उसको क्या कहते हैं, उस गोले का केंद्र, वक्रता केंद्र कहते हैं। इसको सी से प्रदर्शित करते हैं। यहाँ पे ये सी से इसको प्रदर्शित किया हुआ है। दूसरी चीज है वक्रता त्रिज्या। वक्रता त्रिज्या क्या होती है? तो ये जो गोला है, जो गोला है इसका, तो इसका जो त्रिज्या होगी वो उसकी वक्रता त्रिज्या कहलाएगी। तो गोलीय दर्पण का परावर्तक पृष्ठ जिस गोले का भाग है उसकी त्रिज्या को वक्रता त्रिज्या कहते हैं। यहाँ पे हमने इसको ऐसे ये दर्शाया हुआ है कि इसमें देखें तो ये जो ध्रुव है और ये जो इसका वक्रता केंद्र है, इसको जो मिलाएगी जो रेखा, तो वो इसकी त्रिज्या होएगी इस पूरे गोले की, तो इसको इस वक्रता त्रिज्या हम कहते हैं। अगली चीज है मुख्य अक्ष। तो मुख्य अक्ष क्या चीज है? तो ध्रुव और वक्रता केंद्र को सीधा जो रेखा मिलाएगी और वो अनंत जिसकी लंबाई होगी, ध्रुव और वक्रता केंद्र को से गुजरने वाली जो सीधी रेखा है उसको हम मुख्य अक्ष कहते हैं। तो ये मुख्य मुख्य बातें हैं जो कि गोलीय दर्पण के बारे में है और गोलीय दर्पण के बारे में हमने पढ़ा। तो ये चीजों को आप अच्छे से समझ लें और इसको एक बार ड्रा करके देखें ताकि आगे आप इसको, आगे इनसे रिलेटेड जो चीजें हैं इनसे प्रतिबिंब बनाने में आपको आसानी हो।